मैं सुनियुल क्मार स्वागत आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल अभी प्रेणा एक्लासिज में दोस्तों आज जो जियोग्रोफी का फर्स्ट ग्रेड का जो पेपर हुआ है उसमें आज अपने बात करेंगे मनोविज्यान से समधी जो महत्वपन क्यूसन है उनकी आंस मिल जाएगी और उन सब का एक अलग वीडियो में आज शाम को उपलग्द करा दूँगा तो जो भी चैनल पर नहीं है प्लीज आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले तो देखते हैं मनोविज्यान से समधित कुछ महत्वपन प्रस्टों को ठीक है मनोविज्यान के प् फियाजे के सनफार केवल गामक किरियाओं के ओले गामक किरियाओं द्वारा अभिव uw sleut military अभिवब्षेश्थे किस वस्ता में देखी आती है तो आप सब सब दर्गत हो जाएगा पहला उप्षन इंद्रिय जनित गामक आवस्ता नेक्स्ट क्यूशन देखिए कि दूसरा जो प्रसन है इसमें आज की पेपर में समीपस्त विकास छेत्र जोन ओप प्रॉक्षिमल डेवलेप्मेंट जेड़ पीडी को अपन क्या कहेंगे जोन ओप प्रॉक्षिमल डेवलेप्मेंट यह जो अवधारना है यह किसकी है तो जेड़ पीडी की जो अवधारना आपके सामने जीन प्याजे बंदूरा से वाई गोट्स की और डी है यहाँ पे चार नबर उप्सन इसकी तो इसका सही अंसर हो जाएगा वाई गोट्स की वाई उसका जो बीच का चित्र है उसको अपन क्या कहते हैं जेड़ पीडी कहते हैं ठीक है तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीन नंबर नेक्स्ट क्यूजिन देखिए आगे है सिक्सा मनुविज्यान मनुविज्यान की अन्यक साखाओं में से एक है जो मुख्य रूप से सम्मधित है किसी सम्मधित है आपके सामने उप्सन है केवल सिक्सा की देखिए मनुविज्यान में जो केवल सब दाता है वो हमेसा ही मोश्टली नकारातम रहते है तो आ आगे देखिए मनविज्यान से संबंदित मैं अगला क्यूशन लगते हैं इसमें नायक पूजा ठीक है अपने हीरो वर्षिप की जो आपन कहा सकते हैं वह कौन सी अवस्ता की मैंतुपन विश्यज्टा है कि आपके सामने ऐस्टे है यहाँ पी स्यस्व आवस्था की सोर आवस्था तीन अमब्र यहाँ पर पूर्व बाय आवस्था और चार नंबर यहाँ पर प्रोड आवस्था तो यह है unto सोरा वस्ता से संबंदीत इसका सई उप्सन हो जाए कि उसनों नबर 34 में दो नंबर नेक्स्ट देखिए मनुविज्यान से संबंदीत क्यूसनों के अंतरगत अपन बात कर रहें तो मनुविज्यान के प्रशनों में अपना आगे बात करें इसमें अगला क्यों सन अपना है मैं तो पुन निम्न लिखित में से कौन सा खराब मानसिक स्वास्ते का लक्षन है आपके सामने है आसावादी तो जो है अच्छे मानसिक स्वास्ते के लक्षन है तो यह इसमें अच्छे मानसिक स्वास्ते के लक्षन है लिगिन आपको पुछा के कौन स्थे मान श्रोस्टे के लक्षन है। यहाँ देखिए जिमने विधिक खराब मानसी स्वास्ते के लक्षन है। आगे देखे इसमें वनुभियान के प्रसनों के बात करें तो अbew Żyad heh, ज्याद技 नहीं है। क्यूशन एवरेज यपन इनको कहेंगे लगबग पेपरों में फिजिक्स का जो पेपर का लेवल था वो थोड़ा सा जटिल था और बायलोजी का जो पेपर था वो भी ठीक था और हिंदी का काफी जीता मनुविज्यान के प्रस्णों की बात करें तो अब देखते हैं इसमें आज जो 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 पेपर का लेवल भी एवरेज यपन इसको कहेंगे देखे इसमें निम्न लिखित में से कोन सा सिक्सा मनुविज्यान का किंद्रिय चेत्र है क्या आपके सामने option है अधिगम पिरक्रिया दो नमबर समधाए प्रबंदन और चार नमबर यहां पर मापन आपन उसमें था कि सिक्सा मनुविज्यान सीकने और सिखाने से संबन्दित हैं थे संबन्दित हैं उससे अभिप्रेडणा है उससे संबन्दिती वाले के बुद्धी का इस्तार है यह सब चीजें एक केंद्र बिंदू परकारी करती है और वह चेत्र अधिगम प्रिक्रिया तो क्यूशन नमबर त्रानवे कंप्लेट नेक्स्ट मनों विज्ञान से सम्मंदित प्रशनों के अपन बात करें तो आगी क्यूशन देखिए अधिगम का गोण नियम आपको गोण नियम पूछा गया है तो देखिए बहु रूपी अनुक्रिया का नियम आपको पता है तत्वरता का नियम अभ्यास और प्रभाव यह तिनों मुख्य नियम है जबकि यहां पर जो है एक नमबर उप्शन वह गोण नियम के अंतरगत जाता है तो कि उस्थे दसका सज्यांसर हो जाएगा तो कि उसन नमबर जो 110 है इसका सज्यांसर क्या हो जाएगा आपको ठाण डायें का गोण नियम पुच्छा तो बहु रूपी अनुक्रिया का नियम इसके अंतरगत हो जाएगा आगे देखे मनविज्यान से सम्मंदित प्रश्णों के अक्रम में कोहलब्रग के सिद्धान्त में किस इस्तर पर नेतिक विकास बहाय मान को पर आधारित नहीं होकर आंतरी करण पर आधारित होता है मैं तो पुन अच्छा क्यों सेने हैं कोहलब्रग नेतिक विकास की जो है चरणों की बात करें तो तीन चरणों वतायते यहां पर एक अवस्ता होती है पूर्वनेतिक प्रीकन पर जिसको पन कह सकते कंवेंशनल ठीक है यहां पर व्यक्ति बाहरी दप दंड एवं सजासे बचने के लिए कारी करते हैं यहां पर व्यक्ति सामाजिक मानकों नियम से उर् यहां पर जो अंतिर्म है बाहरी मानकों पर आधारित उसका नेतिकता नहीं होती Bene कुन रूप से आंत्रिगर्ण यानि खुद के आधार पर नेतिक नियम होते हैं तो यहां पर क्यूशन नमर जो 115 है उसका सही अनसर हो जाएगा पस्च रूडिगत इस्तर है कि नेक्स्ट क्यूशन देखिए संब्यगात्मक बुद्धी मता के महत्यों के संबंद में निमनलिकित कतन दिये गए हैं सही कतन कौन सा है आपके सामने उप्शन है संब्यगात्मक बुद्धी मता आईक्यू से अधिक सक्ति साली नहीं है तो संभेगात्मक बुद्धी जो है IQ से अधिक सक्ति साली है फिर है आपको सही कतन पुचा गया है उच्छ संभेगात्मक बुद्धी वाला व्यक्ति अपनी जीवन में जो कुछ भी करता है उसमें सफल होने के संभावना होती है तो यहां पर यह कतन सही है कि जिसमें अच्छा EQ होता है वो व्यक्ति जो भी जोब कर रहा है जैसा भी जोब कर रहा है उसमें सबसे बड़ी चीज़ होगी वो उसमें सफल और खुशी दोनों चीज़ उसमें देखने को मिलेगी उसके सफल होने की संभावना क्योंकि वो अपने आपको पैचान कर वो कोई भी डिसीजन लेता है जिसमें अच्छा EQ होता है यानि अपनी इसको समवेगात्मक बुद्धी भी कह सकते हैं फिर है हम अपनी समवेगात्मक बुद्धी को जानने के बाद उस पर खुष भी रहता है तो यह कतन यहां पर गलत है फिर है समवेगात्मक बुद्धी मापन से शिख्षा विदो में सफलता की भविशेवाणी नहीं कि जानने के तो यह कतन भी गलत है समवेगात्मक बुद्धी के आदार पर हम किसी वेक्ती की सफलता और खुशी के बारे में बविश्यवानी कर सकते हैं तो इसके अंतरकत एक सुगुनीश नंबर का जो क्यूसन है उसमें दो नंबर उप्शन सही हो जाएगा आगे देखिए मनुविज्यान के प्रस्णों के गरम में आगे क्यूसन आपके सामने हाँ शिक्षन प्रतिमान का यह क्यूसन है अच्छा क्यूसन है खफी शिक्षन प्रतिमान में या शिक्षन प्रतिमान का कौन सा तत्वे शिक्षक एवं शिक्षारती के अंतेकरिया से संबंदित है देखिए शिक्षन प्रतिमान की बात करें तो चार इसके अंतरगत तत्व होते हैं ठीक है एक नमबर पर तो यह हो गया ठीक है दो नमबर पर संदचना ती नमबर पर सामाजिक परनाली और चार नमबर पर मुल्यानगन परनाली तो यह सिक्सक और सिक्षारती के बीच में अंतरगिया जो होती है वो सामाजिक परनाली क अंतरगत आती है तो क्योश्ण नमर 134 जो है जिसका सभी अंसर हो जाएगा दो नमबर है कि आगे देखिए मनुविज्यान के अगे सहकारी अधिगम का लाब है सहकारी निवन में से कौन सा सहकारी अधिगम का लाब है यहां पे है एक नमबर धारणा में कमी अधीग सामाजिक प्रोथसाहन निमन उपलबदी निमन अत्म सम्मान तो यह जो तिनोओ ओप्षन गलत है इसका सही अंसर हो जैगा दो नमबर एक स सुझ्ंबर हो जैगा दो नमबर आगे देखिए 148 नमबर 148 नमबर देखिए कौन सा खत्तन आपको युग में देखना गलत युग में देखना गलत युग में देखना अर्थपून साथिक अधिकम आगे देखना और सास्त्री अनुबंदन पावलोग का है तो इसका सयांसर हो जाएगा 148 नंबर पर दो नंबर और आगे मनुविग्यान के कोई क्यूशन नहीं है तो ये थे आज के अपने मनुविग्यान से सम्देश में महतवपून क्यूशन प्रस्णों का लेवल का फी नॉर्मल लेवल था जो भी चैनल पर नहीं है प्लीज आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राब करें और मनुविग्यान से सम्देश मेहतवपून वीडियो आपको यहां इस चैनल पर देखने को मिलेंगे और जितने भी पेपर उनकी जो सबी सिरीज है वो भी आपको यहां पर मिल जाएगे धन्यवाद